नमस्कार, आप देख रहे हैं Yugcharan और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। आइए नजर डालते हैं राजस्थान से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। आपने सुना होगा कि राजनीति में ना तो कोई स्थायी दोस्त है और ना ही कोई स्थायी दुश्मन होता है, चाहे वो एक दल के नेता हो या किसी विरोधी दल से राजनीति कर रहे हो। ताजा मामला राजस्थान से बीजेपी खेमे में दो दिग्गज नेताओं से जुड़ा है, जिसके बाद दौसा की सियासत में एक बार फिर भूचाल आ गया है। दरअसल दौसा से बीजेपी सांसद जसकौर मीणा एक कार्यक्रम के दौरान पोस्टर पर अपनी ही पार्टी के विधायक किरोड़ी लाल मीणा की फोटो देखकर भड़क गई, जिसके बाद सियासी गलियारों में हलचल बढ़ गई है। जानकारी के मुताबिक बीजेपी सांसद जसकौर मीणा के संसदीय क्षेत्र में शक्ति वंदन स्वयं सहायता समूह सखी सम्मान समारोह आयोजित किया गया था, जहां इस कार्यक्रम के पोस्टर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और विधायक किरोड़ी लाल मीणा की फोटो लगी हुई थी। इसके बाद मीणा की फोटो देखकर सांसद जसकौर को गुस्सा आ गया। उन्होंने मंच से ही राजीव का मिशन अधिकारी बलदेव गुजर को फोन लगाकर जमकर फटकार लगाई। जैसलमेर में डेजर्ट फेस्टिवल के दूसरे दिन आज दर्शक ऊंटों के करतब देख रोमांचित हो गए। शान मरुधरा प्रतियोगिता में शामिल प्रतिभागियों ने तैयार होकर साफा बांधा, फिर ऊंट पर सजा धजा पलान बांधा और फिर विनिंग लाइन तक दौड़ कर आए। इस पूरी प्रक्रिया को देख देशी और विदेशी विजिटर्स ने खूब आनंद लिया। डेजर्ट फेस्टिवल के दूसरे दिन आज सुबह छह बजे से आठ बजे तक गड़ीसर तालाब पर इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक एवं योगा का कार्यक्रम हुआ। इसके बाद सुबह 10 बजे से डेरा नसर स्टेडियम में रेगिस्तान के जहाज ऊंट के करतब हुए। डेरा नसर मैदान में कैमल डेकोरेशन प्रतियोगिता, शान मरुधरा प्रतियोगिता, टग ऑफ वार प्रतियोगिता हो रही है। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राजीव गांधी स्कॉलरशिप योजना को लेकर वर्तमान सीएम भजनलाल शर्मा को एक पत्र लिखा है।
गहलोत ने पत्र लिखकर इस योजना में चयनित बच्चों को उसकी राशि तत्काल देने की मांग उठाई है। गहलोत ने पत्र को सोशल मीडिया पर साझा करते हुए लिखा कि हमारी सरकार की ओर से 500 बच्चों को विदेश में फ्री में पढ़ाई के लिए लाई गई राजीव गांधी स्कॉलरशिप फॉर एकेडमिक एक्सीलेंस योजना बीजेपी सरकार आते ही अधर में लटक गई है। उन्होंने कहा कि वर्तमान में विदेश में पढ़ रहे बच्चों को कई परेशानियों को झेलना पड़ रहा है। गहलोत ने यह भी कहा कि 346 छात्रों का योजना में चयन हुआ, लेकिन अभी उन्हें सरकार की ओर से स्कॉलरशिप नहीं दी जा रही है। मालूम हो कि गहलोत सरकार ने अपने पिछले कार्यकाल में छात्रों को विदेश में पढ़ाई करवाने के लिए राजीव गांधी स्कॉलरशिप for academic excellence योजना शुरू की थी। गहलोत ने पत्र में बताया कि उनसे मिलने आए कुछ छात्रों ने इस बारे में उन्हें जानकारी दी, जिसके बाद वो मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा को पत्र लिख रहे हैं।
राजस्थान के मौसम में लगातार बदलाव जारी है। प्रदेश में पिछले 48 घंटों में हुई बारिश के बाद सर्द हवा ने तापमान में दो से तीन डिग्री गिरावट कर दी है।
वहीं अगले 48 घंटों तक प्रदेश में मौसम शुष्क रहने की संभावना है। जयपुर मौसम केंद्र के वैज्ञानिकों के अनुसार 26 से 27 फरवरी के बीच एक नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस सक्रिय होगा। इससे राजस्थान के जयपुर, उदयपुर और कोटा संभाग के अधिकतर क्षेत्रों में बादल की आवाजाही रहने के साथ बारिश होने की संभावना है। इससे तापमान में एक बार फिर गिरावट होने की संभावना बनी रहेगी। इसके बाद मार्च के पहले सप्ताह में प्रदेश में नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस सक्रिय हो सकता है। इसका सबसे ज़्यादा असर राजस्थान के उत्तर पश्चिमी हिस्सों में भी देखने को मिल सकता है।
राज्य सरकार ने देर रात प्रदेश के 24 आईपीएस अधिकारियों के ट्रांसफ़र कर दिए हैं।
आईपीएस स्मिता श्रीवास्तव को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो द्वितीय में अतिरिक्त महानिदेशक के पद पर लगाया गया है। वहीं तबादलों में सरकार ने 11 जिलों में एसपी भी बदल दिए हैं। इनमें से अधिकतर अधिकारियों को सात दिन में ही बदल दिया गया है। 16 फरवरी को उन अधिकारियों का ट्रांसफ़र करके इन्हें नई पोस्टिंग दी गई है, लेकिन इनका फिर से ट्रांसफ़र किया गया है। तबादलों में सरकार ने 11 जिलों के एसपी बदले हैं। आईपीएस भुवन भूषण यादव को सीकर एसपी, आईपीएस राजन दुष्यंत को एसपी भीलवाड़ा, आईपीएस पूजा अवाना को एसपी फलौदी, आईपीएस विनीत कुमार बंसल को एसपी केकड़ी लगाया गया है।
राजस्थान से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ Yugcharan पर। तब तक के लिए नमस्कार।